राम राम, नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि एनिमल्स की जैसे काऊ है, buffalo है, उनकी deworming कैसे करें, क्यों करें, हमें पता कैसे चलेगा कि हमें अपने एनिमल की deworming करनी है और उनको कौन कौन सी टैबलेट्स देनी है। तो वीडियो को पूरा देखें। जैसे कि आपको पता है कि बारिश का मौसम इस टाइम Ectoparasite और Endoparasite बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरा ये है कि हमें पता कैसे चलेगा कि हमें एनिमल की deworming करनी है। कुछ लोगों की शिकायत होती है भी पशु खा नहीं रहा है, खाया पिया नहीं लग रहा है, कुछ दिनों से पानी नहीं पी रहा अच्छे से, या फिर उसके जो गोबर है उससे स्मेल आ रही है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें देखकर हम अनुमान लगा सकते हैं कि हमें हमारे पशु की deworming करनी है। इसके लिए कुछ टैबलेट्स हैं, कुछ साल्ट हैं। जैसे सबसे पहले आता है एल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन, दोनों साल्ट का मिक्स आता है ये। ये नॉन प्रेग्नेंट एनिमल्स के लिए होता है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं इसके। दूसरा है फेनबेंडाजोल और आइवरमेक्टिन, ये भी डबल साल्ट है, पर ये प्रेग्नेंट एनिमल के लिए है, प्रेगनेंसी सेफ़ है। और जो तीसरा है जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो है हाईटेक आइवरमेक्टिन टैबलेट्स, ये भी प्रेगनेंसी में सेफ़ है। या फिर और भी बहुत सारी टैबलेट्स हैं। और अब हम बात करेंगे कि हमें इसका यूज कैसे करना है, कि हम कैसे खिलाएं जिससे सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट आए। तो रात को सोते टाइम अपने एनिमल को कोई गुड़ की डली हो या कुछ मीठा खिलाएं और सुबह खाली पेट, सुबह खाली पेट उठते ही एक टैबलेट दें। और टैबलेट देने के दो से तीन घंटे तक पशु को कुछ ना खिलाएं और ना पिलाएं। ध्यान देने वाली बात यह है कि कम से कम दो से तीन घंटे तक पशु को ना कुछ खिलाना है ना कुछ पिलाना है। और जब आप खिलाएं तीन घंटे बाद तो सबसे पहले सूखा चारा खिलाएं, उसके बाद आपको जो खिलाना है वो खिला सकते हैं। और एक टैबलेट देने के बाद अगर आपको लग रहा है कि रिज़ल्ट अच्छे नहीं हैं तो दूसरी टैबलेट तीन वीक से पहले न दें, कम से कम बीस से इक्कीस दिन में ही टैबलेट दें कम से कम। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे और भी एनिमल पे उनसे रिलेटेड वीडियोज़ की भी कौन कौन से इंजेक्शन देने हैं, क्या हमें साल्ट देना है, कौन सी हमें दवाई देनी है, हम बता सकते हैं। अगर आपके पास कोई Vet ऑफिसर अगर अवेलेबल नहीं है, डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, तो हम घर पे ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं। अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डॉक्टर से कांटेक्ट करें, वरना अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे और भी वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।